विजयादशमी हिंदुओं का प्रमुख पर्व है। इसे दशहरा भी कहते हैं। सभी बड़ी श्रद्धा के साथ मनाते हैं। विजयादशमी का संबंध शक्ति से है। जिस प्रकार ज्ञान के लिए सरस्वती की उपासना की जाती है, उसी प्रकार शक्ति के लिए माँ दुर्गा की उपासना की जाती है। कहते हैं कि अत्याचार करने वाले महिषासुर नामक राक्षस का उन्होंने संहार किया था। इसके लिए उन्होंने महिषासुर मर्दिनी का रूप धारण किया था। दुर्गा ने ही शुंभ निशुंभ नामक राक्षसों को मारा था। उन्होंने चामुंडा का रूप धारण करके चंड मुंड राक्षसों का वध किया। श्री रामचंद्र ने दुर्गा माँ की पूजा करके ही रावण का वध किया था। इसीलिए बंगाल में तथा कुछ अन्य क्षेत्रों में भी इस पर्व को दुर्गा पूजा के नाम से भी जाना जाता है। विजयादशमी का त्यौहार दस दिनों तक चलता रहता है। अश्विन मास शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से इसका आरंभ होता है। दसवीं के दिन इसकी समाप्ति होती है। प्रतिपदा के दिन प्रत्येक हिंदू परिवार में देवी भगवती की स्थापना की जाती है। गोबर से कलश सजाया जाता है। कलश के ऊपर जौ के दाने खोसे जाते हैं। आठ दिनों तक नियम पूर्वक देवी की पूजा, कीर्तन और दुर्गा पाठ होता है। नवमी के दिन पांच कन्याओं को खिलाया जाता है। उसके बाद देवी की मूर्ति का विसर्जन करने वाले बड़े उसके बाद देवी की मूर्ति का विसर्जन किया जाता है। इस उत्सव को नवरात्रि भी कहते हैं। इन नौ दिनों में पूजा करने वाले बड़े संयम से रहते हैं। दसवीं के दिन विशेष उत्सव मनाया जाता है। इसे विजयादशमी दशहरा कहते हैं। दशहरा दस पापों को नष्ट करने वाला माना जाता है। इस पर्व को कुछ लोग कृषि प्रधान त्यौहार के रूप में भी मनाते हैं। इसका संबंध उस दिन से जोड़ते हैं जब श्री रामचंद्र ने लंका के राजा रावण को मारकर विजय प्राप्त की थी। इसीलिए यह विजयादशमी के नाम से भी जाना जाता है। विजयादशमी के साथ अनेक परंपरागत विश्वास भी जुड़े हैं। इस दिन राजा का दर्शन शुभ माना जाता है। इस दिन लोग नीलकंठ के दर्शन करते हैं। गांव में इस दिन लोग जौ के अंकुर तोड़कर अपनी पगड़ी में खोसते हैं। कुछ लोग इसे कानों और टोपियों में भी लगाते हैं। उत्तर भारत में दस दिनों तक श्री राम की लीलाओं का मंचन होता है। विजयादशमी रामलीला का अंतिम दिन होता है। इस दिन रावण का वध किया जाता है तथा बड़ी धूमधाम से उसका पुतला जलाया जाता है। कई स्थानों पर बड़े बड़े मेले लगते हैं। राजस्थान में शक्ति पूजा की जाती है। मिथिला और बंगाल में आश्विन शुक्ल पक्ष में दुर्गा की पूजा होती है। मैसूर का दशहरा पर्व देखने लायक होता है। वहाँ इस दिन चामुंडेश्वरी देवी के मंदिर की सजावट अनुपम होती है। महाराजा की सवारी निकलती है, प्रदर्शनी भी लगती है। यह पर्व सारे भारत में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। विजयादशमी के अवसर पर क्षत्रिय अपने अस्त्र शस्त्रों की पूजा करते हैं। जिन घरों में घोड़ा होता है वहाँ विजयादशमी के दिन उसे आंगन में लाया जाता है। इसके बाद उस घोड़े को विजयादशमी की परिक्रमा कराई जाती है और घर के पुरुष घोड़े पर सवार होते हैं। इस दिन तरह तरह की चौकियाँ निकाली जाती है। ये चौकियाँ अत्यंत आकर्षक होती है। इन चौकियों को देखने के लिए हजारों की संख्या में लोग टूट पड़ते हैं। धन्यवाद। जय।